हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में career bhai में। दोस्तों आज मैं आपको कुछ Phone interview tips देने वाला हूं कि कैसे एक Phone interview को हैंडल करना चाहिए और Phone interview में कौन सी चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए। साथ ही साथ इसके अंदर की कुछ ट्रिक्स भी बताऊंगा जिससे कि आपको एक्चुअली interview के अंदर जो है वो फ़ायदा मिल सके। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली एंड फॉरमोस्ट टिप तो मैं यही दूंगा आपको कि उस फ़ोन कॉन्वर्सेशन को एक कॉन्वर्सेशन की तरह मत रखें, उसको सीरियसली ले। ये एक interview है और उसको उसी सीरियसनेस के साथ जवाब दें जैसा कि आप एक पर्सनल interview में देते हैं। कई बार ऐसा होता है कि अगर आप मल्टीपल कंपनीज़ में यहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं और आपके सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स उनके पास है, तो कई बार ये कंपनियां आपको जनरल ही कॉल करती हैं और वो कॉल कोई नॉर्मल कॉल नहीं होता है, ये एक सरप्राइज़ interview ही होता है। सो इसके बारे में आपको पहले से ही प्रिपेयर्ड रहना है। अगर किसी कंपनी के यहाँ पर एचआर से या हायरिंग मैनेजर से आपको कॉल आ रहा है तो you should treat it as a interview only. आपको पता नहीं है कि वो interview है या नॉर्मल कॉन्वर्सेशन है, लेकिन थोड़ा बहुत आपको पता चल जाएगा कि वो किस तरीके से सवाल पूछ रहे हैं। अगर वो पूछ रहे हैं कि आपका क्वालिफिकेशन क्या है, आपने कहाँ पर पहले काम किया हुआ है, तो भैया समझ जाइए कि this is going on to the interview lines. So आपको उसी ही सीरियसनेस के साथ उनके जवाब देने पड़ेंगे। अगली चीज़ ये है कि आपको यहाँ पर एक uh, मैं कहता हूँ कि एडवांटेज है। एडवांटेज क्या है कि अगर आपको पहले से पता है कि आपका Phone interview होने जा रहा है तो आप एक अपनी शीट बना करके रख सकते हैं जिसके अंदर आपको ऐसे पॉइंट्स लिखने हैं जो कि आप हाईलाइट करना चाहते हैं, या कोई बहुत ज़्यादा कॉमन जो सवाल पूछे जाते हैं उनके जवाब आप लिख करके रख सकते हैं। If it's a phone interview, क्योंकि Phone interview में सामने वाले को पता तो चलेगा नहीं कि आप कहाँ पर बैठे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं। लेकिन ऐसा भी महसूस नहीं कराना है कि आप पढ़ के बोल रहे हैं, फिर तो पकड़े जाएंगे। तो ऐसे नहीं करना है, लेकिन कुछ बुलेट पॉइंट्स जो है वो अपने साथ ज़रूर रखें। अगली चीज़ जो इसके अंदर आ जाती है वो यह है कि आपको अगर Phone interview के लिए कहा जा रहा है तो it is expected कि आप किसी क्वाइट जगह पर रहें जहां पर बाकी कोई भी डिस्ट्रैक्शन नहीं है, कोई भी और साउंड नहीं आ रहे हैं। अगर घर पर आप हैं और आपको interview का कॉल आ रहा है, टेक it seriously. कहीं भी ये ना हो कि पीछे घर वाले कुछ बातें कर रहे हैं, टीवी चल रहा है, सीरियल चल रही है, वहाँ पे बर्तन का आवाज़ आ रहा है, ऐसी कोई चीज़ वहाँ पर नहीं होनी चाहिए। कम्प्लीटली साइलेंट रूम में जा कर के आप interview देंगे।
अगली चीज़ ये है कि Phone interview भी कुछ-कुछ जो है वो आपके पर्सनल interview जैसा ही होता है। इन पर्सन जो interview आप देते हैं तो सवाल कुछ बहुत अलग नहीं होते हैं, फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि Phone interview जो है वो बहुत ज़्यादा क्विक होते हैं। इन पर्सन interview के लिए हो सकता है कि आपको, आप भी दूर से आते हैं तो उसकी कदर करते हुए वो लोग भी आपको 15 से 20 मिनट दे, ये भी मैक्सिमम बोल रहा हूँ मैं, कई केसेस में तो 10 मिनट के अंदर भी निपट जाते हैं, लेकिन 15 से 20 मिनट आप पकड़ करके चले, लेकिन फ़ोन के अंदर यही interview जो है वो 5 से 7 मिनट के अंदर पूरा रैपअप हो जाता है। तो इस वजह से you have to keep your answers precise and crisp as possible. तो जितने भी answers आप देंगे वो Phone interview के अंदर उतना आपको समय नहीं होता है, तो टू द पॉइंट बात करेंगे, बिल्कुल क्रिस्प बात करेंगे और जो पते की बात है उतनी ही करें। पूरा जैसे आप अपने एग्जाम में ऐसे लिखते हैं, इस साइड से उस साइड से फिर घुमा फिरा के मेन पॉइंट लिख दिया, ऐसा नहीं करना है। एकदम प्रिसाइज आंसर रहना चाहिए ताकि वो सामने वाला व्यक्ति भी जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा सवाल आपसे पूछे और आप उनके ज़्यादा से ज़्यादा जवाब दे सके। क्योंकि कई बार Phone interview उस सिनारियो में किया जाता है जब यहाँ पर, अम, जो हायर करने वाले लोग हैं उनके पास ज़्यादा समय नहीं होता है, तो आपको कम समय में अपनी छाप छोड़नी है सामने वाले के ऊपर, उसको एक महसूस कराने की कोशिश करनी है कि आप उस, अ, पोजीशन के लिए बिल्कुल सही कैंडिडेट हैं। तो इसकी वजह से आपके पास दिमाग में सारे पॉइंट्स बिल्कुल तैयार होने चाहिए, और अगर नहीं है तो इसीलिए मैंने पहले कहा कि एक शीट तैयार करके आप रख सकते हैं। दूसरी बात यह है कि आपको ये भी पूछा जा सकता है कि आप पर्सनल interview राउंड के लिए कब अवेलेबल रहेंगे, तो आपकी प्रिसाइज डेट वहाँ पर होने चाहिए कि अगले 2 दिनों में मैं फ्री हूँ या कल ही मैं आ सकता हूँ, परसों ही मैं आ सकता हूँ। इसके अलावा आपको ये भी पूछा जा सकता है कि are you willing to relocate, अगर कोई दूसरे स्टेट में या दूसरे शहर में वो job है तो वो भी पूछा जा सकता है कि are you willing to relocate. तो अगर ऐसा है तो आप येस बोलेंगे। अगर आपको उसके अंदर कुछ कॉम्पनसेशन चाहिए या कुछ अलाउंसेस चाहिए, रीएम्बर्समेंट चाहिए, तो वो चीज़ जोड़ करके आप उसका जवाब देंगे। इसके अलावा एक चीज़ इसमें यह आ जाती है कि फ़ोन पर बात करते वक्त ओवरलैपिंग की समस्या बहुत आती है। इसकी वजह से हमेशा सुनने की आदत रखें, सामने वाले को पूरा बोलने दीजिए, उनका क्वेश्चन पूरा होने दीजिए, उसके बाद आप बात करिए। और क्योंकि सामने वाला भी प्रोफेशनल ही होगा जो भी कोई interview ले रहा है, तो वो भी आपको बीच में कट नहीं करेगा, क्योंकि Phone interview के अंदर ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है कि ओवरलैप हो जाता है और कुछ समझ में नहीं आता है। तो इसकी वजह से हैव पेशेंस, सामने वाले की बात सुनो और उसके बाद बात करो। इसके अलावा कई लोग जो गलती करते हैं वो ये है कि interview जैसे ही Phone interview ख़त्म होता है तो फ़ोन कट करने की उनको बहुत जल्दी होती है, क्योंकि वो उस पूरे प्रेशर से झट से बाहर निकलना चाहते हैं कि बस हो गया। तो ये चीज़ नहीं करनी है।
उनको सामने से फ़ोन कट करने दो, तब तक आप फ़ोन कट मत कीजिए जब तक कि उनकी पूरी बात हो रही है। आखिर में जो होता है ना, हाँ हाँ yes yes okay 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 sir okay, तो उनको पूरा करने दीजिए, उनके जो भी कोई उनके सेंटेंसेस हैं पूरा करने दीजिए। ओके ओके बोल के कट मत कीजिए, ये बहुत ज़्यादा रूड लगता है। अगली चीज़ जो है वो अच्छे से ग्रीट करें। जब भी फ़ोन आए तब पहली चीज़ आप बोलेंगे, जो भी दिन का समय है, गुड मॉर्निंग सर या good morning madam, good afternoon sir, good afternoon madam, good evening, जो भी है वो ग्रीट करके आप बात शुरू करेंगे। और अंत में जो है यहाँ पर thank you sir, thank you ma'am जो भी है, और उसके बाद आप फ़ोन रख देंगे या उनकी तरफ से रखा जाएगा। तो ये चीज़ हमेशा याद रखें। इसके अलावा आपको जैसे ही आपका Phone interview ख़त्म होता है उसके थोड़े ही देर बाद में जो है वो आपका एक थैंक यू का मेल उनकी तरफ जाना चाहिए कि thank you so much for interviewing me, thank you so much for the opportunity. तो इससे काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनल वाइब जाती है। कई लोग Phone interview को यहाँ पर ज़्यादा प्रोफेशनली और सीरियसली नहीं लेते हैं, तो सीरियसली ज़रूर लेना है और बाद में आपका एक प्रोफेशनली थैंक यू मेल उन तक पहुँचना चाहिए। और आपने अगर वीडियो यहाँ तक देखा है तो एक प्रो टिप भी मैं आपको देता चलूँ, और वो टिप ये है कि कभी भी सारे के सारे आपके जो भी कोई ज़रूरत के डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी साथ में रखें, क्योंकि आपको उसके बारे में पूछा जा सकता है। Interview कॉल के दौरान कभी भी इंटरव्यूअर को ऑन होल्ड नहीं रखिएगा। आप कभी भी उनको ऑन होल्ड नहीं रखना है कि हाँ सर एक दो मिनट मुझे दीजिए मैं निकाल के लाता हूँ, ऐसा नहीं करना है। जो कुछ भी है सामने रखना होगा आपको, और जो भी पूछा जाएगा उसके डिटेल आपको देने पड़ेंगे। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए।